नमस्कार दोस्तों वास्तु ग्यान में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे व्रिशिक राशी जून 2019 चौते सप्ताह के बारे में जाने के 22 तारीक से लेके 30 तारीक तक कर समय आपके लिए कैसा रहेगा तो आईए शुरुआत करती हैं 22, 23, 24 तारीक से दोस्तों इस समय च परिशान रह सकते हैं चिंतित रह सकते हैं कारे शेत्र पर भी आपके लिए काम का बोज अधिक रहेगा शरीर में बेचैनी और ठकान को आप महसूस करेंगे आपका अलस्य बढ़ेगा किसे भी काम को करने का आपका मन नहीं होगा और अपने माता-पिता के साथ भी आपकी अनबन हो सकती हैं या फिर लड़ाए जगड़े की स्तिती दिखाई दे रही किसी बात पर मन मुटाव आपके माता-पिते के साथ हो सकता है तो इस समय में आप ध्यान रखें अपने गुस्से पर कंट्रोल रखें यदि आप कहीं पर धनका निवेश करना चाहते हैं तो बे दोस्तों अब बात करती हैं 25 और 26 तारीक की दोस्तों ये समय आपके लिए बिहादी अच्छा रहने वाला है पंचम भापर चंद्रमा की स्तिती आपको बड़ी से बड़ी सफलता दिला सकती है यदि व्यपारी निवेश करना चाहते हैं तो ये समय आपके लिए भागे शा रहने वाला है यदि आप जॉप की तलाश कर रही है तो अच्छी जॉप आपको मिल सकती है इस समय आप अपने काम को और बढ़ा सकते हैं और निवेश करने से आपको लाब राप्त होगा विदेशी यात्रा से भी आपको इस समय लाब मिल सकता है विदेशी कारियों से भी वाद विवाद के स्थिति दिखाई दे रही है लड़ाई जगड़ा हो सकता है तो थोड़ा सा सापधानी भरते हैं तो दोस्तों आप बात करते हैं 27-28-29 जून शाम 4 बजे तक के समय की दोस्तों इस समय चंद्रमा के स्थिति आपके छटे भाव में रहेगी छटे भाव में चंद्रमा के स्थिति होने से आपके चिंथायं बढ़ सकती है शारी कूर्जा में आप कमी को महसूस करेंगे कोई शारीलिक समास्याभी आपको हो सकती है यत्राइह यदि आप करते हैं तो यतराइ संबल कर करें कोई वी खागजी कारिवाई में आप सापधानी बढ़तें लापरवाही से बशना है गर परिवार में कोई ऐसा समचार आपको सुनने को मिल सकता है जो आपकी मांसिक चिंताओं को बढ़ा दे धन का निवेश करने में आप साफधानी बरते कोई भी एहम फैसला बड़ा फैसला इस समय में आप ना ले विदेशी यात्राओं से भी आप का मिल सकता है कोई पूराना रोग भी आपको परीशान करेंगे इस समय आपको अपने खर्चों पर ध्यान रखना होगा अपनी खर्चों पर नियंदरं रखें दोस्तों ये समय आपके लिए बहत ब्हागेशाली रहेगा क्योंकि चंद्रमा के सिती आपके साथ में भाव इ पत्तरी करेगी इस समय आपको लाब ही लाब देने वाला रहेगा, इस समय यदि आप पार्टनरशिप में काम करते हैं तो उसमें आपको लाब ही लाब मिलेगा आरतिक स्तिति को मजबूत करने वाला समय है नए अफसर कि प्रापती आपको होगी आपकी बुद्धी तेजगत से काम करेगी इस समय को अच्छी खुशकबरी प्राप्थ हो सकती हैं जो आपके व्यक्तित्व में नया निखार नजर आएगा अच्छा खाना अच्छा पहनना आपका शौंक रहेगा आप इस समय घूमे फिरेंगे इस समय को इंजॉय करेंगे घर परिवार और जीवन साती का भर पूर सहयोग आपको मिलेगा आपके लिए यह समय बहुत ही रोमेंटिक रहने वाला है मन आपका प्रसन रहेगा एक नया जोश आपकी अं आपको अपने घर के इशान गोने में गी का दीपक प्रते दिन जलाना है इसके अलावा आप पक्षियों को दाना पानी डालें और गाएं को रोटी खिलाएं तो ये था व्रिश्चिक राशी वालों के लिए जून 2019 चौते सप्ताहा के बारे में इसी के साथ ही दोस्तों अ